हेलो एवरीवन, आज हम micahel ondaatje की एक मशहूर नॉवल the english patient की समरी करने जा रहे हैं, जो कि 1992 में पब्लिश हुई थी। और ये जो नॉवल है ये वर्ल्ड वॉर टू के बाद सेट है। तो अब इसे शुरू करते हैं। तो हमारी जो मेन कैरेक्टर है हना, आसमान में मौसम को बदलते हुए देखती है और अंदर आ जाती है। इन दिनों वो एक english patient की देखभाल कर रही है। वो काफ़ी ज़्यादा जला हुआ है और उसे अपने बारे में कुछ भी याद नहीं है। उसे बस इतना याद है कि उसका प्लेन क्रैश हो गया था एक डेजर्टेड जगह पर और बेडुइंस ने उसे बचाया था। बेडुइंस अरब के बंजारों का ग्रुप है। उस ग्रुप ने इस english patient को बचाया क्योंकि उन्हें लगा कि इसके पास कुछ स्पेशल स्किल्स हैं। वो इस english patient को हमेशा ब्लाइंड फोल्ड करके, यानी कि आंखों पे पट्टी बांध कर रखते थे ताकि उसकी सेंस बढ़ जाए और उससे कुछ ना कुछ ढूंढवाते रहते थे। उसे बस इतना याद है। हाँ ना, और english patient अभी एक विला में रहते। पहले ये एक आर्मी हॉस्पिटल हुआ करता था, पर अब ये जगह एक अबेंडेंट प्लेस है, यानी कि खाली जगह है। यहाँ आसपास कोई और नहीं है, सिर्फ ये english patient और हाना यहाँ रह रहे हैं। हाना 20 साल की है और उसे अपनी सुरक्षा की, सेफ्टी की कोई भी परवाह नहीं है। अब इस नॉवल में पॉइंट ऑफ व्यू चेंज होता है और अब हम एक दूसरे इंसान को देख रहे हैं। ये जो दूसरा आदमी है ये एक हॉस्पिटल में है। इसके दोनों हाथों में बैंडेज बंधा हुआ है, ये बुरी तरह घायल है और इस हॉस्पिटल में 4 महीने से ज़्यादा से है। ये युद्ध के दौरान एलाइज के लिए काम किया करता था। हालांकि इस वक्त ये इटली के हॉस्पिटल में है और ये सारी जो कहानी है ये अभी इटली में ही सेट है और युद्ध ख़त्म हो चुका है, युद्ध के बाद की है। कोई डॉक्टर थे, वो आपस में हाना के विषय में बात कर रहे थे। तो उन डॉक्टर के मुंह से हाना का नाम सुनने के बाद इस व्यक्ति ने, इस आदमी ने डॉक्टर से पूछा कि हाना कहाँ पर है और डॉक्टर ने उसे बता दिया। अब फिर से पॉइंट ऑफ व्यू चेंज हो रहा है और अब हमें हाना फिर से दिखाई देती है। वो अपने विला के दरवाजे पे खड़ी है और ये जो आदमी अभी हमें हॉस्पिटल में दिखा था ये उसके सामने खड़ा हुआ है, यानी कि उसने एड्रेस वगैरह पूछा होगा और यह हाना से मिलने के लिए चला आया है। हाना की और इस आदमी की बातों से हमें पता चलता है कि ये आदमी एलाइज के लिए स्पाई का काम करता था। जर्मन्स ने इन्हें पकड़ लिया था और उसके बाद उन लोगों ने इस आदमी के दोनों हाथों को काट दिया था। हमें पता चलता है कि इस आदमी का नाम कारावागियो है। कारावागियो हाना से पूछता है कि तुम इस english patient पे अपना टाइम क्यों वेस्ट कर रही हो, ये वैसे भी मरने वाला है, इसकी हालत कोई ऐसी नहीं है कि ये जिंदा बचे। तो हाना उसे बताती है कि I love him. हाना को याद है कि कैसे पहले जब वो और यंग थी तब वो काफ़ी वार्म होती थी, काफ़ी उसके अंदर एक गर्म जोशी थी, पर जैसे जैसे वो ऐसे पेशेंट्स को ट्रीट करती गई, अपना काम करती गई, वो काफ़ी कोल्ड हो चुकी है अब दिल से। जब वो इस english patient से मिली तो उसे काफ़ी इंटरेस्टेड फील हुआ, क्योंकि ये english patient के बॉडी पूरी तरह जली हुई थी और ऐसा कुछ भी नहीं था जिससे पहचाना जा सके कि वो इंसान कौन है। तो वो काफ़ी ज़्यादा मतलब इंटरेस्टेड हो गई थी इस पेशेंट का इलाज करने के लिए। तो अभी ये कारावागियो भी इन दोनों के साथ इस विला में रहने के लिए रुक जाता है। कुछ समय बाद जब हाना विला में बैठकर पियानो बजा रही होती है, तब वो खिड़की से दो सोल्जर्स को देखती है। उनमें से एक सिख होता है और उनके पास बंदूकें भी होती हैं। अब फिर से पॉइंट ऑफ व्यू चेंज होता है और हम देखते हैं कि जो कारावागियो है वो देखता है कि जो हाना है ये दो सोल्जर्स के साथ सैंडविचेस बना रही है। उन दो सोल्जर्स में से एक सोल्जर वहाँ से चला जाता है और वो जो सोल्जर है जो कि सिख है वो वहाँ रुक जाता है और वो हाना को बताता है कि उसने हाना को पियानो बजाते हुए सुना था और इसीलिए वो यहाँ आया था। आमतौर पर जर्मन लोग क्या करते हैं कि जो लैंड माइंस है ना उनको इंस्ट्रूमेंट में छिपा देते हैं ताकि कोई बजाए और तभी वो फट जाए। तो वो कंफ्यूज हो गया, उसे लगा कि कहीं ऐसा तो नहीं है, इसलिए वो यहाँ आया था। अब वो डिसाइड करता है कि मैं भी इस विला में रहूँगा और आसपास जितने भी लैंड माइंस हैं उन सबको हटाऊंगा। एक दिन हाना कारावागियों को बताती है कि पिछले साल उसका अबॉर्शन भी हुआ था, उसके पिता की मृत्यु भी हुई थी और इन सब डेथ की वजह से वो डेथ के टुवर्ड और ज़्यादा अट्रैक्टेड फील करने लगी। उसे कुछ मतलब इंटरेस्ट आने लगा है, कुछ प्यार सा हो गया है, वो जानना चाहती है इस टॉपिक के बारे में। अब इस घर में चार लोग रह रहे हैं। पहला कारावागियो, दूसरे हाना, तीसरा english patient और चौथा वो सिख सोल्जर जिसका नाम है किरपाल सिंह यानी कि किप। अब ये जो किप है और हाना ये एक दूसरे को पसंद करने लगते हैं और इन दोनों को एक दूसरे से प्यार हो जाता है, तो ये लोग डेटिंग करना शुरू कर देते हैं। english patient ने एक दिन हाना को बताया कि वो डेजर्ट्स में खोज किया करता था, डिस्कवरीज किया करता था। उन्हीं डिस्कवरीज और खोजों के दौरान वो जेफरी क्लिफ्टन से मिला। जेफरी क्लिफ्टन बहुत ही अमीर आदमी था और उसकी पत्नी कैथरीन से भी वो उसी दौरान मिला था। कैथरीन की मधुर आवाज़ सुनकर और उसकी पोइट्री सुनकर हमारा english patient तो उसका दीवाना ही हो गया था। फिर उसे उससे प्यार हो गया और कैथरीन को भी। अब जो कैथरीन थी वो धीमे धीमे परेशान हो गई अपने इस अफेयर से। वो चाहती थी कि ये अफेयर या तो पब्लिकली हो, ये दोनों अनाउंस कर दें, वो अपने पति को छोड़ दे, इसीलिए वो हमारे english patient को टॉर्चर करना शुरू कर देती है। तो वो english patient को पीटती थी, उसे मारती थी, उसके साथ बदतमीज़ी करती थी। वो सोचती थी ऐसा करने पे शायद उसके पति को अपने आप पता चल जाएगा कि उस अफेयर ऐसी हरकतें करेगी तो, और वो उसे अपने आप छोड़ देगा। पर ऐसा हुआ नहीं और जेफरी को कभी पता ही नहीं चला। तो उसे और गुस्सा आने लगा और वो इरिटेट हो गई और उसने उसके बाद english patient से ब्रेकअप कर लिया। english patient अभी भी उसे काफ़ी मिस करता है और काफ़ी अनकम्प्लीट फील करता है उसके बिना। एक दिन कारावागियो हाना को बताता है कि उसे english patient पर तेरा डाउट है, शक है। उसे लगता है कि ये एक जर्मन का स्पाई था जिसका नाम था अल मेसी। हाना इस बात पर ज़रा भी विश्वास नहीं करती है। तो जो ये कारावागियो है वो दरअसल एक मॉर्फिन एडिक्ट है, उसे मॉर्फिन का नशा करने की आदत है। तो वो क्या करता है कि क्योंकि हाना एक नर्स है तो वो उसके दवाइयों के डब्बे में से मॉर्फिन चुरा लेता है और english patient को दे देता है।
ताकि वो उससे पूछताछ करके पता लगा सके कि ये अल्मेसी है कि कौन है। english patient ने मॉर्फिन की हालत में कारावागियों को बताया कि जो जेफरी था उसे english patient और कैथरीन के अफेयर के बारे में पता चल गया था। हालाँकि तब तक उनका ब्रेकअप हो चुका था, पर उसे बाद में पता चला था तो उसने एक मर्डर प्लान किया। जेफरी ने उन दोनों का प्लेन क्रैश करवा दिया। प्लेन क्रैश होने के बाद english patient तो बच गया था, पर जो कैथरीन थी वो काफ़ी ज़्यादा घायल हो चुकी थी। दोनों डेजर्ट में थे तो एक गुफा के अंदर कैथरीन को आराम करने के लिए छोड़कर english patient मदद के लिए डेजर्ट में यहाँ वहाँ घूमता रहा। तीन साल बाद उसे एक प्लेन मिला। वो कैथरीन को लेने के लिए उस केव के पास गया। कैथरीन की जो मरी हुई बॉडी थी उसे उठाया, उसे उस प्लेन में रखा और प्लेन उड़ाने लगा। परंतु हुआ क्या कि उस प्लेन ने आग पकड़ ली और जब उस प्लेन ने आग पकड़ ली तो प्लेन क्रैश हो गया। प्लेन क्रैश हो गया और english patient घायल हो गया और तभी बिडुइंस ने उसकी मदद की थी उसे बचाकर। और हम देखते हैं कि कारावागियों ने english patient को और ज़्यादा मॉर्फिन खिला दी और उससे बोलता है, you are Almasi, I know you are Almasi. तब english patient उसे रिप्लाई करता है, मुझे नहीं पता, मैं नहीं जानता कि मैं अल्मेसी हूँ या नहीं, बट मुझे पता है कि I loved Catherine. Caravaggio English patient को बताता है कि ब्रिटिश इंटेलिजेंस न जाने कब से अल्मेसी को ढूंढ रहा था, पर उन्हें अल्मेसी तब मिला जब वो कैथरीन के बॉडी को लेने के लिए गया था। इस पर english patient जवाब देता है कि उसे कुछ याद नहीं है, उसे बस इतना याद है कि वो अपनी वाइफ को, अपनी वाइफ कैथरीन की बॉडी को लेने के लिए गया था और उसे कुछ याद नहीं है सच में भी। और इससे हमें पता चलता है कि लव जो होता है वो सबसे बड़ी चीज़ है। english patient अपनी पूरी लाइफ भूल गया कि वो क्या था, वो स्पाई था, वो अल्मेसी था कि नहीं, जो भी उसने पॉलिटिकल लाइफ जी, पर्सनल लाइफ जी, उसे बस एक ही चीज़ याद रही और वो था प्यार। अब हम अगले चैप्टर में किप के पास्ट के बारे में जानते हैं। किप, जिसका पूरा नाम किरपाल सिंह है, वो अपने परिवार में तीन भाइयों में से दूसरे नंबर का भाई था। उसने वॉर के समय में सिख रेजिमेंट को ज्वाइन किया था। उसने ये बॉम्ब डिफ्यूजिंग का, इलेक्ट्रिसिटी का, ये सारा का सारा काम उसने एक इंग्लिश मैन लॉर्ड सफोक से सीखा था। इंग्लैंड में लॉर्ड सफोक ही उसका पूरा परिवार था और एक इकलौता सहारा था। एक दिन बॉम्ब को डिफ्यूज करते करते लॉर्ड सफोक की भी डेथ हो गई। तब किप ने अपने सारे के सारे इमोशंस को दबाया और हिम्मत कर कर जाकर बाकी के जितने बॉम्ब थे उनको डिफ्यूज़ किया। धीमे धीमे उसकी इस खास तरीके से, टेक्निक से या स्किल की वजह से जिस तरीके से वो डिफ्यूज़ करता था बॉम्ब्स को, वो काफ़ी पॉपुलर होता चला गया।
हालाँकि किप ऐसी पॉपुलैरिटी को नहीं चाहता था, इसीलिए साइलेंस की तलाश में वो इटली आ गया था। एक दिन किप न्यूज़ चैनल देख रहा होता है और न्यूज़ पर वो सुनता है कि जापान के ऊपर एलाइज ने बॉम्ब गिरा दिए हैं, जिस बात से उसे बहुत गुस्सा आता है। उसे english patient को भी कोसने का बहुत मन करता है। उसका मन करता है कि वो english patient को जान से मार डाले और इसीलिए वो विला को छोड़कर चला जाता है और तय करता है कि वो इस विला के बारे में, इन लोगों के बारे में और हाना के बारे में सब कुछ भूल जाएगा अपनी ज़िंदगी में। इवेंचुअली कहानी के अंत में english patient मर जाता है। हाना अपनी स्टेप मदर को एक लेटर लिखती है, जिसमें लिखा होता है कि उसके पिता की मौत जलने की वजह से हुई थी और वो उसे बचा ना सकी। और हमें पता चलता है कि शायद इसी वजह से हाना को english patient से कनेक्शन महसूस हो रहा था, क्योंकि उसके पिता भी जलने की वजह से मरे थे तो वो शायद चाहती थी कि वो english patient को तो बचा ले। कुछ सालों बाद किरपाल यानी कि किप डॉक्टर बन जाता है। उसकी एक पत्नी होती है, दो बच्चे होते हैं। वो हाना को और विला को काफ़ी मिस किया करता है। हाना उसे काफ़ी सारे लेटर भी लिखा करती थी। किप ने कभी भी उसे रिप्लाई नहीं किया, इसलिए हाना ने भी अब उसे लेटर लिखना बंद कर दिया है। तो ये थी summary of the English patient. अगर आपको ये समरी पसंद आई हो तो मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, इसे अपने फेवरेट लोगों को शेयर करना ना भूलें। अगर आपकी कोई क्वेरी है या आप मुझे कोई सजेशन देना चाहते हैं, अगर आप चाहते हैं कि कोई नॉवल या कोई पोइट्री वगैरह की समरी मैं बनाऊँ, तो वो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। Thank you so much.